हेलो हमारे यूट्यूब फैमिली में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha में। देखिए फ्रेंड, आज मैं आपको क्या रेसिपी जा रही हूँ बतलाने, शाम का नाश्ता चाय के साथ आप क्या लें। ये देखिए मैं एक प्लेट में सूजी ली हूँ, एक प्लेट में मैं मैदा ली हूँ और एक प्लेट में मैं आधा आटा ली हूँ। अब देखिए मैदा जो है फ्रेंड, उसे मैं अच्छी तरीके से चाल लूँगी, क्योंकि मार्केट का है तो इसे बिना चाले आप ना बनाएं। एक बार मैदा को ज़रूर चाल लें। इसी तरह देखिए मैं सारे मैदा को चलने से चाल लूँगी। और चालने के बाद देखिए मैं इसमें क्या मिलाऊँगी, मैं जो आटा रखी हूँ फ्रेंड वो मिलाऊँगी इसमें, और जो सूजी रखी हूँ मैं वो मिलाऊँगी। देखिए हमारा मैदा है। अब देखिए मैं सूजी, ये देखिए मैं आटा कर रही हूँ फ्रेंड, आटा को भी अच्छी तरीके से चाल लें और सूजी को भी ले लें। देखिए ये हमारा सूजी है, मैं इसे भी इसमें डालूंगी। अब मैं देखिए सबको पहले अच्छी तरीके से मिला दूंगी। और मिलाने के बाद फिर मैं देखिए इसमें कौन कौन सा मसाला डालने वाली हूँ, इसे ध्यान से आप देखिए, एक एक में स्टेप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड। अगर आप बनाएं तो एक एक स्टेप देख कर बनाएं, बिना देखे ना बनाएं आधा अधूरा। अब मैं तीनों को अच्छी आटा, मैदा, सूजी तीनों को मैं लेके अच्छी तरीके से मिला दी हूँ। अब मिलाने के बाद मैं इसमें देखिए ये है जमाइन, मैं जमाइन डालूंगी। आप मंगरेला भी डालें फ्रेंड, मैं मंगरेला डालूंगी पर ज़्यादा नहीं, क्योंकि वो कड़वा लगता है थोड़ा, तो मंगरेला थोड़ा कम डालें, जमाइन थोड़ा ज़्यादा लें। और ये देखिए मैं हल्का सा मंगरेला भी डाली हूँ। अब ये देखिए नमक ली हूँ, नमक ज़्यादा ना ले फ्रेंड, स्वाद के हिसाब से थोड़ा सा कम रहे तो ठीक है, क्योंकि फिर मैं इसमें ऊपर से भी नमक मिलाने वाली हूँ। अब देखिए फिर मैं तीनों को अच्छी तरीके से मिला दूँगी। और मिलाने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा मसाला भी डालूँगी फ्रेंड, क्योंकि मैं थोड़ा चटपटा बनाने वाली हूँ, चाय के साथ थोड़ा सा अच्छा लगे। अब मैं देखिए थोड़ा सा इसमें मिर्च पाउडर डालूँगी, थोड़ा सा मिर्च पाउडर डालें और एक से डेढ़ चम्मच मैं इसमें चाट मसाला डालूँगी। देखिए ये चाट मसाला है फ्रेंड, मैं थोड़ा सा और एक चम्मच चाट मसाला लूँगी। अब मैं ये सबको फिर से अच्छी तरीके से मिला दूँगी। देखिए ये चाट मसाला है फ्रेंड, चाट मसाला अब मैं थोड़ा सा इस सबको फिर से मैं अच्छा से मिलाना है हमें। और मिलाने के बाद मैं फिर मैं इसमें थोड़ा सा रिफाइन ऑयल का यूज करूँगी। रिफाइन ऑयल थोड़ा सा आप ले लें, वो इसमें डाल के फिर मैं अच्छा तरीके से इसे मिलाना है हमें। अब मिलाने के बाद मैं इसे देखिए अब मैं रिफाइन ले रही हूँ फ्रेंड, थोड़ा सा रिफाइन ले लें, क्योंकि मैं इसको थोड़ा सा रिफाइन दूंगी तभी जाके थोड़ा खास्ता बनेगा। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं क्या बतला रही हूँ, मैं बताऊंगी आप लोगों को कि आखिर मैं क्या बना रही हूँ, पहले आप ये देखें।
अब देखिए मैं ये सारे तीनों सामान को, आटा, मैदा, सूजी तीनों को एक साथ मिला के मैं मसाला मिलाई। मसाला के बाद रिफाइन रिफाइन के बाद देखिए अब मैं रिफाइन जब डाली हूँ तो फिर मैं इसे अच्छी तरीके से मिलाना है हमें। पूरा अच्छी तरीके से देखिए मैं कैसे मिला रही हूँ। इसी तरीके से आप भी मिलाएँ, कुछ देर मिलाएँ। देखिए हमारा कितना अच्छा मिल गया है फ्रेंड। मिलने के बाद आपको कुछ ऐसा ही कलर आ जाएगा, क्योंकि मैं थोड़ा सा मसाला भी डाली हूँ तो इस वजह से देखिए ये हमारा मिल गया है बहुत अच्छी तरीके से। ये खास्ता बनाना है, इसीलिए हमें थोड़ा सा मेहनत तो करना होगा। इस तरीके से हमें मिला लेना है। मिलाने अब मैं इस देखिए ये कैसे पता चले कि मिल गया है। आप मुट्ठी में एक मुट्ठी भर के उसे हाथ से हल्का सा तोड़ेंगे तो वो जब बिखर जाए तो समझिए कि आपका ये बहुत अच्छा तरीके से इसमें सामान सब जो है मिक्स हो चुका है। अब मैं पानी लेके इसे देखिए सानूँगी। पानी ज़्यादा नहीं लेना है फ्रेंड, पानी आप एकदम हिसाब से ले के हमारा आटा गीला नहीं होना चाहिए। मैदा सूजी जो भी मैं सान रही हूँ वो गीला नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा टाइट रहे। अब देखिए मैं सबको मिलाऊँगी, मैं ज़्यादा पानी का यूज नहीं करूँगी। अब सबको हमको सान लेना है। इसे आटा की तरह हमें नहीं गूँथना है फ्रेंड, क्योंकि हमें आटा नहीं है जो हम बहुत चिकना नहीं मुझे गूँथना है। मैं थोड़ा सा इसे क्रिस्पी ही गूँथूँगी कि जो कि देखने में खास्ता लगे, वैसा ही मुझे इस, इसका आटा का तैयार करना है। देखिए ये हमारा आटा रेडी है। ये हमारा आटा मैं सानी हूँ इसी तरीके से। मैं देखिए ज़्यादा इसको चिकना नहीं की हूँ, बस इस तरीके से देखिए कि थोड़ा सा फटा फटा जैसा भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड, क्योंकि मैं इसका पूरी नहीं बना रही हूँ। देखिए मैं इसका क्या बता रही हूँ आपको। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। देखिए इस तरीके से मैं इसे बेल लूँगी, पर पतला थोड़ा सा बेले, ज़्यादा पतला भी नहीं फ्रेंड, पर हाँ थोड़ा पतला बेले, ज़्यादा मोटा भी ना होना चाहिए। हाँ इस तरीके से देखिए हमें इसे बेल लेना है। ये खास्ता है फ्रेंड, मैं ज़्यादा इसे मिलाई नहीं हूँ, इस वजह से ये इस तरीके से मैं बेली हूँ। अब देखिए मैं इसे कट करूँगी, पतला पतला मैं इसे काटूँगी। मैं आपको नए तरीके का नमकीन बता रही हूँ फ्रेंड, जो लंबा लंबा नमकीन देखते होंगे मार्केट में मिलता है, उसे साक्स भी कहते हैं। वो मैं आपको बतला रही हूँ कि आप कैसे बनाएं। बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड, खाने में भी मुंह में जाते ही है घुल जाता है। आप चाय के साथ शाम, शाम में ले सकते हैं, आप बच्चों को भी लंच में दे सकते हैं। अभी मैं मेरा जो भी रेसिपी शाम का आएगा फ्रेंड, मैं उसी तरीका का नाश्ता आपको बतलाऊंगी, जो कि आपको शाम में ना, नाश्ते में और सुबह बच्चों के लंच में आपको काम आए।
अब देखिए ये क्या है, बना के अब मैं इसी तरीके से इसे पतला पतला देखिए काट ली हूँ। देखिए कितना पतला मैं काटी हूँ फ्रेंड। अब मैं इसे क्या करूँगी, आधा आधा बीच से ही कट करूँगी। बस बीच से देखिए हमें इस तरीके से कट कर लेना है। बस अब हमें इसका कुछ नहीं करना है। हमारा तेल देखिए गर्म हो चुका है रिफाइन ऑयल, तो मैं उसमें इसे छानूँगी। ये देखिए एकदम अलग अलग हो जाएगा आपका इस तरीके से। देखिए इस तरीके से सारे को निकाल लीजिए और आप थोड़ा थोड़ा सा करके इसे छानना है। देखिए मैं छान रही हूँ, आपको छान के भी मैं दिखलाती हूँ कि ये छानने के बाद कैसा लगता है फ्रेंड। बहुत अच्छा है, शाम का नाश्ता भी है, आप सुबह में बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं, चाहे तो बना के एक डब्बा में स्टोर करके छः महीना साल भर रख सकते हैं। हालांकि ये छः महीना तो नहीं रहेगा फ्रेंड, क्योंकि ये इतना टेस्टी लाजवाब रहता है कि बच्चे से रहने ही नहीं देंगे डब्बा में आपके। ये तो दो से तीन दिन में ही आपका एक डब्बा ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि मैं तो बनाती हूँ, मुझे पता है, इसीलिए मैं आपको बतला रही हूँ। हालांकि आप बना के इसे छः महीना, एक महीना, दो महीना स्टोर करके डब्बा में रख सकते हैं। कोई गेस्ट आए तो आप उसे भी सर्व कर सकते हैं चाय के साथ। देखिए कितना सुंदर हमारा ये नमकीन रेडी है, नए डिज़ाइन का और नए तरीके से मैं बतलाई हूँ। इस तरीके से आप इसे बना के आप खा भी सकते हैं, खिला भी सकते हैं नाश्ते में। ज़रूर आप अपने घर पे भी ट्राई मारें इसको। ये देखिए मैं इसी तरीके से हल्का सा मैं सुनहरा होने तक इसे देखिए फ्रेंड ये हमारा निकल चुका है। मैं एक बार आपको दिखाई हूँ और फिर मैं उसी तरीके से इसमें डाल दी हूँ और फिर मैं दूसरा आपको तैयार करके दिखा रही हूँ। इस तरीके से हमें इसका आटा इसका आटा को ज़्यादा फ्रेंड हमें गुथना नहीं है, इसीलिए हमारा आटा इस तरीके से फटा फटा हुआ है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये जित ये अगर आपका आटा इतना क्रिस्पी सनाया है फ्रेंड, इसीलिए ये इस तरीके से है, क्योंकि ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। अब देखिए फिर मैं उसी तरीके से आप पतला पतला काटें। आप चाहें तो इसका कोई भी शेप दे सकते हैं फ्रेंड, पर मैं आपको वो लंबा वाला निमका निमकी बता रही हूँ, इसीलिए मैं लंबा लंबा ही काट रही हूँ। देखिए पतला पतला काट लेना है। अब बस ज़्यादा कुछ नहीं, बीच से हाफ कर दीजिए। देखिए ये आपका रेडी है। अब इसे आप फिर बनाइए उसी तरीके से, छान लीजिए और, और रिफाइंड ऑयल में। अब देखिए मैं फिर उसी तरीके से इसे छानूंगी। पहले तो तेल थोड़ा सा गर्म कर ले फ्रेंड, और इसे थोड़ा सा तेल इंडक्शन पे अगर आप बना रहे हैं तो थोड़ा सा वोल्टेज को कम करें, क्योंकि ये ज़्यादा होगा तो ये पकेगा कम और जल जला जैसा हो जाएगा। इसीलिए आप ये तवा पे जो है उस पर ध्यान दें।
अब मैं थोड़ा सा कम कर दी हूँ वोल्टेज इसका, उसके बाद फिर मैं बना रही हूँ। जब मेरा लास्ट फाइनल होगा तो फिर मैं थोड़ा तेज़ करके इसको क्रिस्पी करूँगी। उसके बाद मैं इसे निकाल के एक प्लेट में देखिए मैं रख लूँगी। इस तरीके से आप बनाएं, बहुत ले, बहुत लाजवाब लगता है फ्रेंड, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मैं इससे पहले भी नमकीन का वीडियो बना के डाली हुई फ्रेंड, अगर आपको वो देखना हो तो आप वो भी देख सकते हैं। मैं बेसन की भी नमकीन डाली हूँ और एक मैदा का भी नमकीन डाली हूँ कि वो भी आप कैसे बनाएं। देखिए नमकीन हमारा ये रेडी है फ्रेंड, मैं सारे नमकीन बना चुकी हूँ। देखिए बनने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। अब उस ऊपर से आप, मैं आपको बोली थी ना कि नम, नमक थोड़ा कम डालें। <clears throat> अब देखिए नमक में थोड़ा सा ऊपर से काला नमक छिड़कूंगी, थोड़ा सा चाट मसाला छिड़कूंगी और सबको फिर मैं मिला लूँगी। देखिए मैं एक एक जगह मेरा तेज़ आंच होने के कारण हल्का सा ज़्यादा लाल हो गया है फ्रेंड, पर तेज़ आंच में ना बनाए, थोड़ा सा मीडियम आंच में बनाएं आप इसे। देखिए अब इसे बना के एक डब्बा में स्टोर करके रख सकते हैं। बच्चे को लंच में सवेरे, हर रोज़ तो नहीं लेकिन हाँ हफ्ते में एक से दो दिन आप दे सकते हैं। देखिए ये हमारा नमकीन रेडी है फ्रेंड। मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखाऊंगी कि कितना क्रिस्पी खास्ता बना है। मुंह में जाते ही ये घुल जाए इस तरीके का मैं खास्ता बनाई हूँ। आप मेरा, आप जब भी बनाएं तो ये पूरा वीडियो देख के ही बनाएं, एक एक स्टेप देखें कि मैं क्या क्या डाली हूँ, कैसे मिलाई हूँ, कैसे छानी हूँ, हर एक स्टेप देख के बनाएं फ्रेंड, नहीं तो आपका गलत हो जाएगा। देखिए हमारा नमकीन लग रहा है ना सुंदर। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करिए फ्रेंड। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।